पीला jcb और सफेद jcb. क्या व्हाइट कलर का कौन सा jcb आता है भाई? हाँ, एक नया प्लेयर आया है मार्केट में जो कि देखने में व्हाइट कलर का दिखता है, काफी सुंदर और बिल्कुल फ्रेश। मैं बात कर रहा हूँ bobcat B900 backhoe loader के बारे में। इस backhoe loader को आपने कहीं ना कहीं तो देखा ही होगा। देखिए, कोई भी नया backhoe loader हमारे यहाँ लॉन्च होता है तो उसे सभी लोग सीधा jcb से कंपेयर करते हैं। हम भी यही करने वाले हैं। jcb 3dx plus और bobcat B900, इस दोनों ही backhoe loader का आज हम detail में comparison करने वाले हैं। चलिए video को आरंभ किया जाए। Comparison की शुरुआत इंजन ऑप्शन से करते हैं। jcb 3dx plus में इंजन jcb का खुद का ही इकोमैक्स 444 EGR system वाला टर्बो चार्ज CRDI diesel engine लगा हुआ है, जो कि 74 एचपी की ताकत प्रदान करता है और 400 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क प्रोड्यूस करके देता है ये डीजल इंजन। जबकि bobcat B900 backhoe loader में इंजन अशोक लेलैंड का turbo charge BS4 3.8 litre water cool diesel engine लगा हुआ है। ये इंजन भी सेम 74 एचपी की पावर निकाल के देता है, पर टॉर्क jcb 3dx plus से 64 न्यूटन मीटर कम, यानी 336 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क ये डीजल इंजन प्रोड्यूस करके देता है। पावर दोनों ही backhoe loader में सेम है, बस पुलिंग कैपेसिटी यानी टॉर्क jcb 3dx plus में ज्यादा है bobcat के मुकाबले। ट्रांसमिशन jcb 3dx plus में jcb का खुद का ही सिंक्रो शटल टाइप फिटेड है, वो भी टॉर्क कन्वर्टर के साथ। वहीं bobcat B900 backhoe loader में ट्रांसमिशन करारो का world famous synchro shuttle type ही फिटेड है। दोनों ही backhoe loader की गियर्स वाइज स्पीड आप स्क्रीन पर देख सकते हैं पेज करके। Hydraulic pump jcb 3dx plus backhoe loader में पार्कर का वेरिएबल एक्सियल पिस्टन पंप लगा हुआ है, जो कि 114 लीटर पर मिनट का पंप फ्लो निकाल के देता है 270 बार के प्रेशर के साथ। bobcat B900 backhoe loader में हाइड्रोलिक पंप पार्कर का ही लगा हुआ है, जो कि लोड सेंसिंग हाइड्रोलिक पंप है। 119 लीटर पर मिनट का पंप फ्लो निकाल के देता है 220 बार के प्रेशर के साथ। इसका मतलब यह है कि bobcat B900 backhoe loader में hydraulic speed jcb 3dx plus से 5 LPM की ज्यादा मिलेगी। अगर बैटरिया ही नहीं होगी तो मशीन कैसे चलाओगे बे? आइए तनिक इलेक्ट्रिक सप्लाई की बात करते हैं। वो जो ससुरा jcb 3dx plus back हुआ है उसमें बैटरिया 12 वोल्ट के करंट के साथ 130 एम्पियर का पावर सप्लाई प्रदान करती है। तो वही bobcat वा में बैटरिया सेम ही 12 वोल्ट का करंट और 130 एम्पियर का पावर सप्लाई देती है ससुरी। अब बात करते हैं टायर साइज के बारे में। jcb 3dx plus backhoe loader में आगे वाले टायर 9 बाई 16 16 PR और पीछे वाले बड़े टायर 16.9 बाई 28 12 प्ले रेटिंग के साथ दिए जाते हैं। bobcat B900 backhoe loader में फ्रंट वाले टायर की साइज सेम ही है 9 बाई 16 16 PR, पर रियर वाले जो बड़े टायर है उनकी साइज 16.9 बाई 28 20 PR की रेटिंग के साथ दिए जाते हैं। देखिए, bobcat B900 में पीछे वाले टायर की प्ले रेटिंग ज्यादा है jcb 3dx के मुकाबले। इसे लोड को कैरी करने में आसानी होती है और टायर की ग्रिप भी काफी अच्छी मिल जाती है। तो ये एक प्लस पॉइंट है bobcat के backhoe loader में, जो मुझे आपको बताना जरूरी लगा।
दोनों ही backhoe loader के ऑपरेटिंग वेट की बात करें तो
कौन कितना भारी है भाई?
jcb 3dx plus backhoe loader का टोटल ऑपरेटिंग वेट 7510 केजी है, जो कि टन में होता है 7.5 टन, जबकि bobcat B900 का टोटल ऑपरेटिंग वेट 7990 केजी, लगभग लगभग ये 8 टन का ही backhoe loader हुआ। वेट में bobcat B900 backhoe loader jcb 3dx plus से
480 केजी ज्यादा है भाई।
अब बात करते हैं फ्यूल रिफिलिंग के बारे में, ये तो जानना पड़ेगा। jcb 3dx plus backhoe loader में डीजल टैंक 128 लीटर की कैपेसिटी के साथ दिया जाता है, तो वहीं bobcat B900 backhoe loader में 160 लीटर की बड़ी सी डीजल टंकी दी जाती है, जिसमें कि jcb 3dx plus से 32 लीटर की ज्यादा refill capacity Bobcat B900 में मिल जाती है। देखिए, मेरे पास हाइड्रोलिक ऑयल और इंजन ऑयल के bobcat के B900 के रियल इन्फॉर्मेशन नहीं थी, इसलिए बाकी का कंपेरिजन नहीं किया। अब आते हैं मेन मुद्दे पे, जिसमें शामिल है दोनों ही backhoe loader की बकेट कैपेसिटी और वर्किंग रेंज। कंपैरिजन में सबसे महत्वपूर्ण पड़ाव है ये, आइए जानते हैं। सबसे पहले बकेट कैपेसिटी के बारे में बात करते हैं। jcb 3dx plus backhoe loader में लोडर बकेट 1.1 क्यूबिक मीटर की कैपेसिटी के साथ दिया जाता है और पीछे वाला बैको बकेट 0.26 क्यूबिक मीटर की कैपेसिटी के साथ दिया जाता है। तो bobcat B900 में लोडर बकेट सेम वही 1.1 क्यूबिक मीटर का और बैको बकेट 0.1 क्यूबिक मीटर ज्यादा यानी 0.27 क्यूबिक मीटर की कैपेसिटी के साथ दिया जाता है। देखिए, इस सेगमेंट में सभी backhoe loader में बकेट साइज लगभग लगभग सेम ही रहती है। jcb 3dx plus में लोडर बकेट के साथ आप मैक्सिमम डंपिंग हाइट 2740 mm यानी 8.9 फुट की मिल जाती है। वहीं bobcat B900 backhoe में लोडर बकेट के साथ मैक्सिमम डंपिंग हाइट 2737 mm यानी 8.9 फुट की मिल जाती है। अब बात करते हैं वर्किंग रेंज के बारे में, जो कि सबसे ज्यादा क्रिटिकल और सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। आइए जानते हैं। jcb 3dx plus backhoe loader में मैक्सिमम डिगिंग हाइट 5970 mm, मैक्सिमम डिगिंग रीच 5400 mm और मैक्सिमम डिगिंग डेप्थ 4770 mm की मिल जाती है। वहीं bobcat B900 backhoe loader में मैक्सिमम डिगिंग हाइट 6288 mm, मैक्सिमम डिगिंग रीच 5773 mm और मैक्सिमम डिगिंग डेप्थ चार हजार नौ सौ छियासठ एम एम की मिल जाती है। इन सभी फिगर को मैंने फुट में कन्वर्ट किया है ताकि आपको समझने में काफी ज्यादा आसानी रहे। वर्किंग रेंज में bobcat B900 jcb 3dx plus से तीनों डिपार्टमेंट में विनर साबित होता है, ये मैं नहीं फिगर कह रहे हैं। आगे बात करते हैं जीपीएस यानी टेलीमेटिक के बारे में। दोनों ही backhoe loader जीपीएस कनेक्टिविटी के साथ आते हैं। इनकी मदद से आप अपने मशीन को लाइव ट्रैक कर सकते हैं। jcb 3dx plus में jcb का advance live link fourth generation GPS fitted है, जिसमें GPS tracking, operating hours, geo fencing जैसे काफी सिक्योरिटी वाले फीचर भी अवेलेबल है। वहीं bobcat B900 में bobcat I connect GPS system दिया जाता है। इसकी मदद से आप अपने मशीन को मॉनिटर कर सकते हैं, जैसे कि geo fencing, fuel level, live HMR, trip detail वगैरह वगैरह। ये जीपीएस सिस्टम आपको अपने मशीन के साथ हमेशा कनेक्ट करके रहता है। jcb 3dx plus और bobcat B900 दोनों ही backhoe loader के ऑप्शनल फीचर की लिस्ट आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। पर एक फीचर जो bobcat B900 में मुझे काफी अच्छा लगा वो है हाइड्रोलिक डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स। उसके बारे में डिटेल में कभी बात करेंगे।
अब आते हैं कंक्लूजन पर। देखिए, मैं वीडियो में सिर्फ आपको टेक्निकल स्पेसिफिकेशन और फीचर ही बताता हूं, जिससे आप सभी को एक आइडिया मिले कि भाई जो हम प्रोडक्ट ले रहे हैं उसमें क्या कुछ दिया जाता है। और मेरी कोशिश रहती है कि आपको अच्छे से अच्छी इन्फॉर्मेशन मैं दे पाऊं, बस आपका यही प्यार मिलता रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपनी तबीयत का ध्यान रखिए। थैंक यू, धन्यवाद, जय माता जी।